नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे। और आज इस वीडियो के थ्रू हम आपके साथ एक और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करने जा रहे हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस समय ई काउंसलिंग प्रोसेस जो SAINIK SCHOOL की है वो चल रही है और एज अ defence institute हमने भी काफ़ी सारे वीडियो बनाए हैं SAINIK SCHOOL E counselling को लेकर के। इसी काउंसलिंग की प्रोसेस का राउंड वन कंप्लीट हो चुका है और काफ़ी सारी क्वेरीज हमारे सामने हैं जिसमें ये पूछा जा रहा है कि राउंड वन में आपके सामने जो भी विकल्प आए हैं, इधर you have allotted any Sainik School या फिर आपको कोई भी SAINIK SCHOOL अलॉट नहीं हुआ है। दोनों ही तरीके के लोगों के एक सवाल हैं कि किस तरीके से अब आगे की जो प्रक्रिया है उसको आगे बढ़ाना है। तो आज के इस वीडियो में मैं वही जानकारी आपको देने वाला हूँ कि SAINIK SCHOOL की ई COUNSELLING ROUND 1 के मायने क्या निकाले जा सकते हैं। इसमें दो तरीके की कैटेगरीज हो सकती हैं। पहली कैटेगरी उन लोगों की है जिन्हें कुछ SAINIK SCHOOL अलॉट हो चुके हैं, तो अलॉटेड कैटेगरी वाले हैं कुछ। आप जब भी अपना साइन इन करते हैं A I double S double E इस साइट पे और आप देखते हैं अपना रिजल्ट राउंड वन का, तो वहाँ पर लिखा हुआ आता है you have allotted that Sainik School. इसके अलावा एक कैटेगरी ऐसे लोगों की है जिनको कोई भी SAINIK SCHOOL round 1 में अलॉट नहीं हुआ है। सो नो अलॉटमेंट वाले भी हमारे सामने पेरेंट्स हैं या फिर कहें कि इस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं। जिनको अलॉटेड हुए हैं उनमें भी फिर आप दो तरीके के लोग देख सकते हैं, allotted and they are also satisfied, यानी कि आपको जो भी SAINIK SCHOOL मिला है आप उससे खुश हैं या कह सकते हैं ये आपका मनचाहा SAINIK SCHOOL है। Second category of those people, those are not satisfied with the allotment, यानी कि आपको जो भी SAINIK SCHOOL अलॉट हुआ है आप उससे सेटिस्फाइड नहीं हैं। और अगर मैं यहाँ पर not allotted या not non allotment वाले विकल्प देखूँ तो इसमें सीधी सी बात है, they are not satisfied non allotment वाले। बट अब इनके सामने सवाल है सबसे पहले आगे कि what to do, आगे क्या करना है, एंड दूसरा है how to do. तो इन दोनों पर ही चर्चा करूंगा, इन सारी चीज़ों पर हम बात करेंगे। और साथ ही साथ आपको एक और ख़ास काम यहाँ पर मैं दूंगा, एक टास्क है। जब भी आप राउंड टू की तरफ बढ़ते हैं तो आपको कुछ खास बातों का ध्यान रखना है। तो पहली बात इन्हीं लोगों की कर लेते हैं जिन्हें कोई भी सीट अलॉट नहीं हुई है। तो what to do, अब इनको ये करना चाहिए कि they should consider round two, prepare for round two. सीधी सी बात है। लेकिन इसमें भी राउंड टू के लिए कैसे प्रिपरेशन करनी है, सबसे ज़रूरी बात यहीं पर आ जाती है। How to do में आपको करना है वही दोबारा से टेन SAINIK SCHOOL आपको फिल करने हैं, और ये है सबसे ज़रूरी बात। जिन भी पेरेंट्स की ये क्वेश्चंस हैं कि हमें कोई SAINIK SCHOOL अलॉट नहीं हुआ है, अब हम आगे की प्रक्रिया में कैसे जा सकते हैं, तो आपको फिर से दोबारा रजिस्ट्रेशन करना होता है राउंड टू के लिए। उसकी डेट अभी आई नहीं है, लेकिन कुछ होमवर्क करके आपको रखना पड़ेगा ताकि जैसे ही डेट आए राउंड टू की तो आप अपनी जो फिलिंग प्रोसेस है उसको जल्द से जल्द कंप्लीट कर सकें। राउंड टू में दोबारा से टेन सैनिक स्कूल्स को आपने प्रायोरिटी बेसिस पर रखना है, तो उसमें किन बातों का ख्याल रखना है, राउंड टू फिलिंग कैसे करनी है आपने। राउंड टू में सबसे पहले आपको तो you have to choose ten Sainik schools, और जैसे ही आप इसको चूज़ कर लेंगे आप राउंड टू के लिए अपना सबमिशन कर देंगे। लेकिन ये जो दस SAINIK SCHOOL चूज़ करने हैं, इस प्रोसेस में आपने किन बातों का ध्यान रखना है वो आप ज़रूर समझ लीजिए। Which Sainik school and how to get most of what you want. आप जो चाहते हैं उसका सबसे ज़्यादा या सबसे अधिक हिस्सा कैसे गेन करेंगे। देखिए, अगर आपको राउंड वन में SAINIK SCHOOL अलॉट नहीं हुए हैं, इसका मतलब आपकी जो इच्छा थी वो तो पूरी नहीं हुई है। लेकिन अभी भी अगर आपकी इच्छा है कि आपके बच्चे SAINIK SCHOOL में कहीं ना कहीं एडमिशन लें और बेहतर SAINIK SCHOOL में एडमिशन लें, तो यही आपकी जो मोस्ट ऑफ द वांट है ये रहेगी। यानी कि जो पहली चॉइस का स्कूल था वो अगर नहीं मिला है, पहले राउंड के स्कूल्स नहीं मिले हैं, तो अब कुछ ऐसे स्कूल मिल जाएँ जो अच्छे SAINIK SCHOOL हों और जहाँ पर आप अपने बच्चे का एडमिशन भी करवा सकें। इन सब चीज़ों को करने के लिए आपको कुछ बातें ध्यान देनी होंगी। सबसे पहले तो which Sainik school you have to choose, यानी कि उन दस SAINIK SCHOOL में से कौन-कौन से दस SAINIK SCHOOL चुने जाएंगे, तो उसके लिए आपको ध्यान देना होगा कट ऑफ का। Cut off of each Sainik school that you want. ये जो दस SAINIK SCHOOL आप एक देख लीजिए लिस्ट ऑफ SAINIK SCHOOL जिसमें थर्टी थ्री सैनिक स्कूल्स हैं, इनमें से आपने ten Sainik school priority wise choose किए थे राउंड वन में। अब राउंड टू में आप फिर से दस SAINIK SCHOOL कोई भी दोबारा से वही भी चूज़ कर सकते हैं, लेकिन उनको चूज़ कैसे करेंगे? आप उनको चूज़ करते समय ध्यान देंगे कट ऑफ का।
हर एक SAINIK SCHOOL जो आपकी लिस्ट में आएगा उसकी कट ऑफ आपको ज़रूर ध्यान में रखनी है। और वो कट ऑफ कौन सी? Cut off in your category. तो मान लीजिए किसी SAINIK SCHOOL की कट ऑफ जाती है, किसी SAINIK SCHOOL की कट ऑफ जाती है 269, और इस SAINIK SCHOOL की कट ऑफ 269 जो गई है ये आप अभी पता कर सकते हैं, वो मैं बताऊंगा कट ऑफ वाली बात कि कैसे आप उसको पता कर सकते हैं। तो मान लीजिए कि SAINIK SCHOOL है जहां आप अपने बच्चे का एडमिशन कराना चाहते हैं राउंड 2 में, उस SAINIK SCHOOL की कट ऑफ गई है 269 और आपके जो बच्चे हैं उनके मार्क्स आए हैं 263, तब तो आप इस SAINIK SCHOOL में एडमिशन के लिए ज़रूर अप्रोच कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है the cut off in round 1 of this Sainik School और आपके जो मार्क्स हैं उसके बीच में। बट 269 कट ऑफ वाले SAINIK SCHOOL में अगर आप देखते हैं कि जो मार्क्स हैं वो कुछ इस तरीके से हैं बच्चे के कि वो 230 के आसपास मार्क्स लाया है, then you can not get this Sainik School in this round 2 as well as round 3 में भी शायद मुश्किल रहेगा। मैं तो कहता हूँ जहाँ पर बहुत ज़्यादा डिफरेंस है SAINIK SCHOOL की कट ऑफ से, वो स्कूल को आपको कंसीडर नहीं करना चाहिए। मतलब 230 कट ऑफ वाले, सॉरी 230 मार्क्स वाले बच्चों ने 269 कट ऑफ वाले SAINIK SCHOOL को फिल नहीं करना चाहिए। तो एक SAINIK SCHOOL आपकी चॉइस में से गलत हो गया या फिर चला गया। आप किस SAINIK SCHOOL को कंसीडर करेंगे? आप उस SAINIK SCHOOL को कंसीडर करेंगे जो आपकी कट ऑफ के पास हो। तो उसके लिए आपने क्या करना है, मैंने कहा हर एक SAINIK SCHOOL की all 33 Sainik School cut off जो कि मौजूद है वेबसाइट पर, अभी दिखा दूंगा मैं आपको, you have to note it down, ये खास पेरेंट्स के लिए है। तो note down each Sainik schools cut off, ठीक है। 33 SAINIK SCHOOLS हैं, उनकी कट ऑफ को आपने नोट डाउन करना है, लेकिन सारी की सारी नहीं, ऑफ your category only. आपकी कैटेगरी में कौन कौन सी कैटेगरीज होती हैं, तो दो तरीके से कैटेगरीज की मैं बात यहाँ पर कर रहा हूँ। आप बॉयज़ हैं या फिर आप गर्ल्स हैं, बॉयज़ या गर्ल हैं आप, एक ये कैटेगरी है। दूसरी कैटेगरी है आपके लिए फिर होम स्टेट है या फिर अदर स्टेट है, ये एक कैटेगरी है। और उसके बाद अगली कैटेगरी क्या है, आप अनरिजर्व्ड हैं, एससी हैं, एसटी हैं, ओबीसी हैं, defence हैं, किस कैटेगरी में है। तो जब आप 33 SAINIK SCHOOL की कट ऑफ देखेंगे तो आपको इसी तरीके से अपनी कट ऑफ को नोट करना है। अब मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ क्या मैं कहना चाह रहा हूँ।
सपोज़ कीजिए आप बॉय हैं तो आप बॉयज़ वाली कैटेगरी देखेंगे। मान लीजिए आपकी अदर स्टेट्स की SAINIK SCHOOL को आपने देखना है, जो कि ज़्यादातर केसेस में होगा ही वो है। और मान लीजिए आप एसटी कम्युनिटी से हैं तो आपने बॉयज़ की अदर स्टेट्स की एसटी कम्युनिटी की 33 सैनिक स्कूल्स की सारी कट ऑफ को नोट कर लेना है। And after noting that down, नई कहानी क्या होगी, तो मान लीजिए आपके मार्क्स आते हैं 235, ये आपके मार्क्स हैं। आपने अब वो SAINIK SCHOOL चुनने हैं टोटल 10 जिनके जो कट ऑफ होगी वो इसी के आसपास हो। तो 5 मार्क्स की रेंज में आपने देखना चाहिए, 240, 239, 238, 236, 235, 241, 236, 1 2 3 4 5 6 7, 237, और इसी तरीके से आपने टोटल 10 स्कूल्स बना लेने हैं। जब आपने पूरे 33 सैनिक स्कूल्स की कट ऑफ नोट कर ली अपनी कैटेगरी में और आपने देखा कि ये ये हैं जो मेरी मार्क्स की रेंज में आने वाले स्कूल्स हैं, उसमें आप 10 स्कूल सेलेक्ट करके इनको चूज़ कर सकते हैं। अब इन 10 स्कूल्स में से कौन सा स्कूल आपको ज़्यादा रिक्वायर्ड है वो एक चॉइस रहेगी, और कौन सा स्कूल है जिसकी कट ऑफ कम गई है, लगभग 235 के पास ही गई है, वो भी एक चॉइस रहेगी। हो सकता है एक ऐसा स्कूल हो जिसकी कट ऑफ 236 गई हो, लेकिन वो आपकी पसंद का स्कूल ना हो। आपकी पसंद के स्कूल की कट ऑफ 240 गई है तो आपको 240 वाले को पहली प्रायोरिटी पर रखना होगा, लेकिन 236 वाला जो SAINIK SCHOOL है कट ऑफ वाला, उसको भी आपने कंसीडर करना है, उसको भी लिस्ट में शामिल करना है। इस तरीके से आप अप्रोच करेंगे राउंड 2 को, और ये उन लोगों के लिए है जिनको अभी तक कोई भी SAINIK SCHOOL अलॉट नहीं हुआ है। आई होप आपको ये बात समझ में आई होगी। दोबारा इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। जो नॉन अलॉटमेंट वाले हैं राउंड 2 के लिए प्रिपेयर करें, फिर से 10 SAINIK SCHOOL फिल करने हैं, और 10 SAINIK SCHOOL कैसे फिल करेंगे तो उसमें आपको सबसे पहले कट ऑफ देखनी है हर एक SAINIK SCHOOL की अपनी कैटेगरी में, और कट ऑफ और आपके मार्क्स जो आपको पता है उसके बीच में कम से कम 5 या 6 मार्क्स का डिफरेंस है, तब जा करके आप कंसीडर कर सकते हैं राउंड 2। 10, 15, 20, 25 मार्क्स का डिफरेंस है तो फिर वो राउंड 2 के लिए आपको नहीं सोचना है। ओके, तो फिर आपको दोबारा या तो प्लानिंग करनी पड़ेगी किसी और SAINIK SCHOOL में जाने की, या फिर अगर आपके पास अटैम्प्ट बाकी हैं तो फिर नेक्स्ट SAINIK SCHOOL के एग्ज़ाम में आपको देखना पड़ेगा, या सिक्स्थ के हैं तो फिर नाइन्थ क्लास के लिए सोचना पड़ेगा। तो ये साफ बात यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, इस तरीके से आपको इस चॉइस को फिल करना है। तो सबसे पहली जो बात थी वो उन पेरेंट्स के लिए थी जिन्हें अभी तक राउंड 1 में कोई सफलता नहीं मिली है। दूसरे जो टाइप्स ऑफ पेरेंट्स हैं उसमें है allotted and satisfied with the Sainik School, now you have to just follow the procedures.
और उसमें ध्यान देना है आपने अकॉर्डिंग टू डेट, मतलब जो निर्धारित समय है उससे पहले ये सब कुछ कर लेना ज़रूरी है। डेट्स को लेकर के डिस्कशन में एक बहुत छोटा सा वीडियो मैंने इससे पहले बनाया हुआ है, आप देख लीजिए इंपॉर्टेंट डेट्स कौन-कौन सी हैं। ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अप्रैल तक लास्ट आपने अपना वेरिफिकेशन और डॉक्यूमेंटेशन ये सब करवा लेना है, और बीच बीच में वहाँ पर जो डेट्स हैं उनके बारे में भी जानकारी है। तो जो सेटिस्फाइड हैं with the allotted Sainik school उनके लिए तो ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत है नहीं, उनको अपनी अपनी प्रोसेस को फॉलो करना है और बच्चे का एडमिशन करवाना है। Now there are some people who are allotted some Sainik school but not satisfied with the uh, allotment. जो SAINIK SCHOOL उनको मिला है वो उसके लिए uh, तैयार नहीं है या फिर खुश नहीं है उस SAINIK SCHOOL को अलॉट होने को लेकर के, ठीक है। तो नॉन सेटिस्फाइड या फिर जो लोग सेटिस्फाइड नहीं हैं वो लोग क्या करेंगे? सबसे पहले आपके पास ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन है एक्सेप्ट जो भी आपको मिला हुआ है, और दूसरा ऑप्शन है कि आप रिकंसीडर कर सकें। एक्सेप्ट किस कंडीशन में करना है? Because you are not satisfied with the Sainik school which you have allotted. Accept किस कंडीशन में करना है उस पर बाद में आते हैं। सबसे पहले रिकंसीडर वालों की बात मैं कर लूँ। रिकंसीडर किन को करना चाहिए? रिकंसीडर के लिए फिर से उसी प्रोसेस की मैं बात करूंगा जो मैंने नॉन अलॉटेड स्टूडेंट्स के लिए कहा था, क्योंकि रिकंसीडर का मतलब ही है राउंड टू में एंट्री, और राउंड टू में एंट्री में जिनको कोई SAINIK SCHOOL अलॉट नहीं हुआ है या फिर जिनको SAINIK SCHOOL अलॉट हुआ है वो उस SAINIK SCHOOL में एडमिशन नहीं चाहते हैं, तो एक तरीके से वो नॉन अलॉटमेंट की कैटेगरी में आ गए, क्योंकि उनको ये चाहिए ही नहीं था, वो दोबारा से राउंड टू में जाना चाहते हैं। तो राउंड टू में कौन जाएंगे? राउंड टू में वो जाएंगे, यहाँ पर एक नई चीज़ और तैयार हो जाती है जो कि इस वाली कैटेगरी से अलग है। इस वाली कैटेगरी को मजबूरन राउंड टू में जाना है, इस वाली कैटेगरी के पास चॉइस है, इन्हें एक मिला हुआ है और दूसरा या तीसरा जो इनका मन मर्जी का स्कूल कोई है या कुछ और सैनिक स्कूल्स के ग्रुप होते हैं जिसमें हो सकता है आपने टॉप फाइव कोई अपनी तरफ से सेलेक्ट किया हो, उनमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं, तो उसके लिए आप सोच रहे हैं। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने फिर से उसी कट ऑफ की लिस्ट तैयार करनी है ऑल थर्टी थ्री सैनिक स्कूल्स की अपनी कैटेगरी में, और अब इसको कंपेयर करना है विथ your marks. अगर आपके मार्क्स अपनी पसंद के कुछ चुनिंदा सैनिक स्कूल से जो वहाँ की कट ऑफ है वहाँ से मिलते जुलते हैं, आपका डिफरेंस दो तीन चार मार्क्स का है, तो you have to reconsider. आप रिकंसीडर कीजिए, इस मिले हुए SAINIK SCHOOL को आप छोड़ सकते हैं, नए राउंड पे जा सकते हैं और फिर से चॉइस फिल कर सकते हैं उसी तरीके से जिस तरीके से इस कैटेगरी के जो बच्चे हैं उन्होंने फिल करी थी।
और अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी जो बहुत सारे SAINIK SCHOOL में आपकी जो इच्छा है, मतलब एक दो तीन चार कोई SAINIK SCHOOL होते हैं जिसमें कोई टॉप प्रायोरिटी पे होता है, कोई लीस्ट प्रायोरिटी पे होता है, इन सैनिक स्कूल्स की जब आप सारे सैनिक स्कूल्स की कट ऑफ को देख रहे हैं तो आपको लग रहा है कि आपके मार्क्स हर एक SAINIK SCHOOL की जो कट ऑफ है उससे बहुत कम आ रहे हैं जो आपको चाहिए, और जिस SAINIK SCHOOL की कट ऑफ के आसपास आपके मार्क्स आ रहे हैं वो SAINIK SCHOOL आपको पसंद नहीं आ रहा है। अब आपको ये फैसला लेना होगा कि क्या आप उसी SAINIK SCHOOL में जो आपको अलॉट हुआ है उसमें जाना चाहते हैं, या फिर उन सैनिक स्कूल्स के लिए भी ट्राई करना चाहते हैं जो आपको उतने पसंद तो नहीं है, लेकिन हो सकता है कुछ ज्योग्राफिकली आपकी लोकेशन के नज़दीक हों, हो सकता है कि कुछ स्कूल्स जो अभी आपको अलॉट हुआ स्कूल है उससे बेटर हों, राउंड टू में चांस हो कि आप वहाँ पर अपना एडमिशन करा सकें, बिकॉज आपके मार्क्स और उस स्कूल की कट ऑफ में बहुत कम डिफरेंस है। ऐसे लोगों को या तो रिकंसीडर ना करते हुए एक्सेप्ट कर लेना चाहिए उसी स्कूल को, या फिर इस बात को ठीक से दिमाग में बैठाना चाहिए और ये सब काम उस तयशुदा तारीख से पहले कर लेना होगा जो तारीख आपको मिली हुई है। ये सब कुछ कर लेने के बाद जब आप एक्सेप्ट कर लेते हैं तो आपका डॉक्यूमेंटेशन होगा। If you want to reconsider तो आपका राउंड टू का वेट शुरू हो जाएगा, यानी कि आपने रिकंसीडर किया है, अब आप राउंड टू में एंटर कर सकते हैं। एक और ख़ास बात यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ, एक और ख़ास इन्फॉर्मेशन कि अगर आप मान लीजिए आपको जो SAINIK SCHOOL अलॉट हुआ है उसमें रिकंसीडर नहीं करते हैं या आप किसी भी तरीके से एक्सेप्ट भी नहीं करते हैं, तो इन दोनों ही कंसीडर में if you if you if you are not doing anything तो आपका जो भी वो अलॉटेड सीट्स थी वो एक तो वैकेंट हो जाएगी और आपका एक तरीके से रिजेक्ट हो चुका है जो भी आपने राउंड वन में अपना फिल किया हुआ था। आपको कोई ना कोई एक्शन लेना ज़रूरी है, इधर you have to reconsider और you have to accept the allotted school, otherwise आप किसी भी राउंड में आप हिस्सा नहीं ले पाएंगे। तो आपको एक चॉइस ज़रूर देनी है और ये टाइमली जो डेट है उसी के हिसाब से देनी है, इन टाइम बाउंड मैनर आपको देनी है। तो ये है जो आपको ध्यान देना है अब राउंड टू के लिए। मुझे उम्मीद है कि आपने अलॉटेड और नॉन अलॉटेड जो भी मैंने यहाँ पर कैटेगराइजेशन किया उस हिसाब से अपनी अपनी चॉइस फिल करने को लेकर के जानकारी ले ली होगी। एक बात और है जो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ। आपसे हमने कहा था कि कट ऑफ के बारे में आपको पता करना है, ओके। तो कट ऑफ का आप कैसे पता करेंगे? उसके लिए आप जाएंगे ऑल इंडिया SAINIK SCHOOL एडमिशन से रिलेटेड जो वेबसाइट है उसमें, दिस इज़ द वेबसाइट, और ये उसका इंटरफेस आपको यहाँ पर दिखेगा। इस वेबसाइट में जाकर आप स्कूल इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे, ये होम पेज है। स्कूल इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करते ही स्कूल मैट सीट मैट्रिक्स हैं आपके पास, जो हम काफ़ी सारे वीडियोस में शेयर कर चुके हैं। स्कूल इन्फॉर्मेशन हैं, सब सैनिक स्कूल्स के बारे में हम अलग अलग वीडियोस में आपको बता चुके हैं इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। यहाँ पर है जो चीज़ आपके काम की है वह है स्कूल वाइज कट ऑफ, ठीक है। स्कूल वाइज कट ऑफ पर क्लिक करते ही आपके सामने एक नया इंटरफेस आना चाहे आ जाएगा। उस नए इंटरफेस में आपको एक सेकेंड।
उस नए इंटरफेस में आपको कुछ इस तरीके का दिखेगा। अब यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं स्कूल वाइज कट ऑफ में, तो मान लीजिए क्लास सिक्स्थ में आप हैं, अगर क्लास नाइन्थ में है तो क्लास नाइन्थ पे क्लिक करेंगे। स्कूल टाइप यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। न्यू SAINIK SCHOOL है तो न्यू SAINIK SCHOOL की तो हम बात यहाँ पर करते ही नहीं है, SAINIK SCHOOL की हम बात कर रहे हैं। किस राउंड की COUNSELLING की बात हो रही है तो यहाँ पर सीधे सीधे अभी राउंड वन है। जैसे जैसे आगे राउंड बढ़ते जाएंगे आपकी COUNSELLING में यहाँ पर वन टू थ्री फोर ज़्यादा आता रहेगा। सिक्स क्लास का कोई बच्चा है, वो जानना चाहता है कट ऑफ सैनिक स्कूल्स की, SAINIK SCHOOL है, राउंड वन है, किस स्कूल की जानना चाहते हैं, तो यहाँ पर लिस्ट है सारे थर्टी थ्री सैनिक स्कूल्स की। तो जैसे काफ़ी सारे बच्चों की डिमांड रहती है सर घोड़ाखाल की बताइए, तो यहाँ पर अभी घोड़ाखाल कर देता हूँ। आप शुरू से लेकर लास्ट तक सारे SAINIK SCHOOL देखेंगे। एकेडमिक ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर है। स्टेट कैटेगरी में आप होम स्टेट के हैं कि अदर स्टेट के हैं, इस बात का पूरा ध्यान रखेंगे। अदर स्टेट्स में अगर आप हैं तो फिर आप सर्च करेंगे। इस सर्च बटन को जैसे ही आप दबाते हैं तो वैसे ही आपको एक लिस्ट दिख जाएगी जो कि इस तरीके से आएगी। अब आप यहाँ पर देखिए SAINIK SCHOOL में अदर स्टेट्स में ये सब SAINIK SCHOOL घोड़ाखाल से रिलेटेड हैं और ये स्टेट्स हैं बिहार से जिन लोगों ने अप्लाई किया, दिल्ली से, हरियाणा से, जम्मू कश्मीर, झारखंड, लद्दाख, मध्य प्रदेश, अलग अलग जगहों से जिन्होंने अप्लाई किया और उनकी कैटेगरी वाइज कट ऑफ। ये गर्ल्स के मार्क्स हैं, उनकी ऑल इंडिया रैंक है जो कट ऑफ में है लास्ट पे बचे हुए, बॉयज़ के मार्क्स हैं और जो कट ऑफ तक पहुँचे हुए हैं उसमें last rank fifty eight all India rank है। तो अगर आप जैसे यहाँ पर देख लीजिए, मान लीजिए अदर से हैं, बॉय हैं और एसटी कैटेगरी के हैं, तो आपको सिर्फ ये वाले हिस्से पे ध्यान देना है और आपने टू फोर्टी वन इस वाली कट ऑफ को नोट कर लेना है SAINIK SCHOOL घोड़ाखाल में। आप अगर एसटी कैटेगरी के हैं, अदर स्टेट के हैं तो तब ऐसे ही आप फिर ऊपर जाएंगे और फिर दूसरे SAINIK SCHOOL की कट ऑफ को चेक करेंगे। मान लीजिए नगरोटा की करते हैं, सर्च दबाएंगे और आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अब if you are belonging to ST category and other state, तो अदर स्टेट एसटी कैटेगरी में आपको यहाँ पर दिख रहा है और बॉयज़ हैं, बॉय में आते हैं, बॉय की कैटेगरी में टू टू ट्वेंटी नाइन इसकी कट ऑफ गई है। तो एक एक करके अपनी कैटेगरी में अदर और होम स्टेट के हिसाब से कट ऑफ को आपने लिखते रहना है और उसकी एक लिस्ट बनानी है। And if you do the needful, इसी तरीके से आप हर एक स्कूल की कट ऑफ यहीं वेबसाइट से चेक कर सकते हैं। इसके लिए किसी पे डिपेंड रहने की जरूरत नहीं है, खुद इसको सर्च कीजिए इंटरनेट के माध्यम से और उस कट ऑफ को नोट कीजिए। विदाउट दैट होमवर्क आप अगले राउंड की तैयारी बिल्कुल नहीं कर सकते। Without analysing the cut off you can not select the desired Sainik school. और आपको ये भी पता नहीं चलेगा कि जहां आप SAINIK SCHOOL में एडमिशन करवाना चाह रहे हैं वहां हो भी सकता है या नहीं। और उसके लिए फिर आखिर में मैं जो, मैंने जो आपको बातें बताई थी वो सारी की सारी यहाँ पर रेलिवेंट हो ही जाती हैं। ओके।
तो इन सब बातों का ध्यान रखते हुए अलॉटेड वाले अपना काम करें, नॉट सेटिस्फाइड बट अलॉटेड वाले इस बात को ध्यान में रखते हुए ईदर कंसीडर और एक्सेप्ट की तरफ बढ़ें, और नॉन अलॉटमेंट वाले तो सीधे सीधे आप कट ऑफ एनालिसिस में जुट जाएं, सारे SAINIK SCHOOL की कट ऑफ और अपने मार्क्स से उससे कंपेरिजन कराएं। SAINIK SCHOOL जो सारे हैं उनकी कट ऑफ में सिर्फ अपनी कैटेगरी की कट ऑफ देख लीजिएगा, इस बेसिस पर आप बॉय हैं या गर्ल हैं, होम है या अदर है या किस कैटेगरी के हैं। तो उम्मीद करता हूँ इस पूरी इन्फॉर्मेशन को आपने ठीक से समझा होगा और राउंड टू में एंट्री करने से पहले का जो अपना होमवर्क है उसको आप ठीक से कर लेंगे, और उसके बाद जैसे ही राउंड टू की डेट्स आती हैं हम आपको ज़रूर इन्फॉर्म भी करेंगे। और इसी तरीके से आप अपनी चॉइस ऑफ फिलिंग के लिए एक लिस्ट पहले से ही तैयार करके बैठे होंगे, और इस समय ये और ज़्यादा आसान हो जाएगा आपके लिए अपनी जो चॉइस के स्कूल्स हैं उनको फिल करना। राउंड वन में we do not know that what is the cut off of these schools which we are filling, लेकिन राउंड टू में हमें पता है सबसे पहले तो हम उन्हीं स्कूल को फिल कर रहे हैं जहां पर हमारे एडमिशन के सबसे ज़्यादा चांसेस हैं और जहां पर हमें कम से कम कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि हमारे पास एक कट ऑफ का पूरा का पूरा लिस्टेड क्राइटेरिया है और ये पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन इसी पर बेस्ड थी। ऑन दैट नोट आज के इस वीडियो को अभी यहीं पर समाप्त करते हैं। आपकी कुछ भी क्वेरीज हों तो आप तुरंत हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। इसके अलावा खुद भी आपको कुछ होमवर्क करना होगा जो कि मैंने आपको बताया, उस पर ज़रूर काम करें और उसके लिए ज़रूर समय निकालें। ये क्रूशियल मोमेंट होता है, अदरवाइज़ आपका जो एडमिशन है वो जो अच्छा हो सकता था वो नहीं हो पाएगा। और इन सब बातों के साथ आपसे विदा लेते हैं। ऑल द बेस्ट, फिर मिलेंगे नए वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Take care and bye bye.